Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज हम बनाएँगे magzi वाला गला, जिसको हम piping वाला गला भी बोलते हैं। उसके लिए ये रेव की पट्टी मैंने काट के रखी हुई है। ये रेव में काटनी होती है और ये पीछे से ऐसे बटन या हुक वाला गला है। ये आप बिल्कुल गोल गले में भी बना सकते हैं वैसे। ये देखिए, ये जो नीचे शर्ट का है वो कपड़ा फैब्रिक मैंने सीधा रखा है और उसके ऊपर वो जो रेव की पट्टी काटी हुई है उसको हमने उल्टे रखना है और ऐसे यहाँ से स्टार्ट करना है। यहाँ से थोड़ा पक्का कर देना है डबल सिलाई से और नीचे के कपड़े को हमने वैसे ही नॉर्मल ढीला ही रखना है और ऊपर का जो रेव का कपड़ा है हमने अलग से लगाना है जो गले का, उसको थोड़ा खींच के लगाना है जिससे कि piping बहुत सफाई से बनेगी। ये देखिए, बस ऐसे आपने जैसे गले की गोलाई है वैसे ही इसको थोड़ा थोड़ा खींच के ऊपर वाले फैब्रिक को लगाते जाना है। ये तो पीछे बटन वाला है, ये आप गोल गले में भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। नॉर्मली फ्रॉक्स में, बेबी फ्रॉक्स में, ट्यूनिक्स में यही गला चलता है और इसको बनाना बहुत आसान है। ये हम किनारे पे पहुंच गए हैं। यहाँ से भी हमें डबल करके पक्का कर देना है। बचा हुआ फैब्रिक कट कर देना है, पूरा कट नहीं, थोड़ा सा बढ़ा के रखना है हमें। अब देखिए ये ऐसे अटैच हो चुका है और अब इसको उल्टी तरफ ऐसे पहले हमने जो बिल्कुल सीधा पट्टी के हिसाब से और फिर उसको डबल ट्रिपल फोल्ड करके ऐसे piping अपने अकॉर्डिंग जित, जितनी हम पसंद करते हैं, कोई बारीक piping पसंद करता है तो कोई बड़ी, वैसे हमने पीछे से देख लेना है कि ये piping अपने अकॉर्डिंग से एडजस्ट करनी है और यहाँ से तुरपाई कर देनी है। सिलाई भी लग सकती है लेकिन तुरपाई से ज़्यादा सफाई आती है। अब हम इसकी तुरपाई करेंगे। ये देखिए, ये थोड़ा ज़्यादा था कपड़ा तो मैंने बारीक piping बनानी है जिसके लिए मैंने ये कट कर दिया है थोड़ा सा। ये देखिए, अब डबल फोल्ड करके ये देखो बिल्कुल बारीक piping निकल के आ रही है। ये जहाँ से हमने शुरू करना है, ध्यान करना है कि उसको फैब्रिक को थोड़ा अंदर करके और ऐसे यहाँ से हमने स्टार्ट करना है। यहाँ से बिल्कुल सफाई से हमारा काम आना चाहिए।
और अब बिल्कुल पीछे से हमने देखने, देखते जाना है कि सेम टू सेम एक जैसी piping निकले हमारी, कहीं से छोटी बड़ी ना हो। और ऐसे बारीक सुई से इसको तुरपाई करते जाना है। ये यहाँ से हमने स्टार्ट किया है तो लास्ट तक ऐसे ही piping को बनाते हुए करते जाना है। ये देखिए, ये सारी मैंने कर दी है तुरपाई, बिल्कुल एक जैसी piping. ये हम एंड में पहुँच गए हैं, वहाँ से भी एंड पे भी ऐसे अंदर को फोल्ड करके वो बिल्कुल पट्टी के बिल्कुल बराबर आना चाहिए जो पीछे की है। और बाकी फैब्रिक को वैसे ही सेम अंदर की तरफ एडजस्ट करके और मिला के देख लेना है कि सेम टू सेम दोनों साइड से एक जैसी piping आनी चाहिए फ्रेंड्स। और इसको हमें तुरपाई से अब लॉक कर देना है। काम में सफाई का आना बहुत ज़रूरी है, इसलिए आराम से करें ये काम, क्योंकि गला सूट के लिए या किसी भी ड्रेस के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। और इसको यहाँ से ऐसे पक्का कर दिए कि बार-बार उधड़े पुधड़े नहीं। अगर पक्का नहीं होगा तो ये बार-बार खुलेगा और उधड़ेगा। ये हमने ऐसे अच्छे से पक्का कर दिया है। और इसके पीछे एक हुक और एक या बटन लगा के ये गला बिल्कुल रेडी हो जाएगा। ये देखिए, ये शॉर्ट गोल गला है, क्योंकि ट्यूनिक में ये ट्यूनिक है तो ट्यूनिक पे छोटा गला ही हम कट करते हैं। ये बड़े गले पे भी ऐसे ही सेम टू सेम बन सकता है। ये देखिए, ये थ्री बाई थ्री का गला है फ्रेंड्स। ये देखिए, ये फ्रंट से कितनी सफाई से piping लगी है और ये इसका बैक है जहाँ पे मैंने बटन भी लगा दिया है और उसकी हुक भी लगा दी है। देखा कितनी आसानी से ये गला घर पे रेडी हो गया है फ्रेंड्स। आप भी ऐसे ही बड़ी आसानी से बना सकते हैं। तो आपको कैसा लगा ये वीडियो? अगर अच्छा लगा हो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, ताकि आगे भी आने वाली अच्छी अच्छी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Bye bye friends.